नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EKAAKSH TUTORIALS पर। मैं हूं गौरव। दोस्तों, इस वीडियो में हम UPSSSC द्वारा आयोजित होने वाली पीईटी की परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। यह Practice Set नंबर 6 है। इससे पहले 5 Practice Set दिए जा चुके हैं जो कि EKAAKSH TUTORIALS पर प्लेलिस्ट के माध्यम से उपलब्ध हैं। इसके अतिरिक्त यदि आप RO/ARO की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल पर RO/ARO के लिए टेस्ट सीरीज शुरू की जा चुकी है, जिसके माध्यम से आप महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करके अपनी वास्तविक तैयारी को परख सकते हैं। इसके अतिरिक्त सामान्य अध्ययन और current affairs की तैयारी के लिए भी आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कर सकते हैं और पीईटी की एग्जाम की तैयारी के लिए भी आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल पर प्लेलिस्ट के माध्यम से indianpolity, Indian history, current affairs, general studies के महत्वपूर्ण प्रश्नों के वीडियोस उपलब्ध हैं, जिससे कि आप महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास कर सकते हैं। यदि किसी प्रश्न के आंसर में कोई गलती हो तो आप कमेंट बॉक्स में सही आंसर बता सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है अनुच्छेद 51 का। ठीक है, अनुच्छेद 51 का के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान किया गया है। क्वेश्चन नंबर 2, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में किस मौलिक अधिकार का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद 21 में किस मौलिक अधिकार का प्रावधान है या वर्णन किया गया है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। ठीक है, इसके अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त किसी व्यक्ति को उसके प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 3, किसी विधेयक के धन विधेयक होने या न होने का निर्णय कौन करता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है लोकसभा अध्यक्ष। कौन करता है निर्णय? लोकसभा अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर 4, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका आंसर है संसद के द्वारा। किसके द्वारा? संसद के द्वारा। देखिए फ्रेंड्स, वीडियो में जो क्वेश्चंस लिए गए हैं वो UPSSSC के पीईटी के एग्जाम के ऑफिशियल सिलेबस को ध्यान में रखते हुए ही लिए गए हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार प्राप्त है? तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद 3 के अंतर्गत। और क्या अधिकार प्राप्त है संसद को? अनुच्छेद 3 के अंतर्गत वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन करने का अधिकार भी संसद को अनुच्छेद 3 के अंतर्गत प्राप्त है। क्वेश्चन नंबर 6, भारत की किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर क्या है? कावेरी। कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा के रूप में भी जाना जाता है। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
क्वेश्चन नंबर सेवन, कोयना एवं तुंगभद्रा किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? तो यह किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? कृष्णा नदी की। Okay, question number eight, Buenos Aires किस देश की राजधानी है? तो ब्यूनस आयर्स किस देश की राजधानी है? अर्जेंटीना की। ओके, देखिए फ्रेंड्स, प्रमुख नदियाँ, उनके उद्गम स्थान और उनकी सहायक नदियाँ आपको याद होना चाहिए। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइन, वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्या कहते हैं? तो वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्या कहते हैं? क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फेयर। ओके, आपको पता होना चाहिए कि वायुमंडल की इसी परत में, क्षोभ मंडल में आर्द्रता, धूलकण एवं सभी मौसमी घटनाएँ होती हैं। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं next question. Okay, question number ten, Italy की राजधानी रोम किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह स्थित है टाइबर नदी के किनारे। किस नदी के? टाइबर नदी। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन, बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? तो बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? झारखंड में। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उकाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो उकाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? ताप्ती नदी पर। और यदि प्रश्न में यह पूछा जाए कि उकाई परियोजना किस राज्य में अवस्थित है, तो आंसर होगा गुजरात। किस राज्य में है यह परियोजना? गुजरात राज्य में। ओके, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, लाइकेन्स किस प्रकार के प्रदूषण के सबसे अच्छे सूचक हैं? तो यह किस प्रकार के प्रदूषण के सबसे अच्छे सूचक हैं? वायु प्रदूषण के। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, समताप मंडल में स्थित ओजोन परत की मोटाई मापने की इकाई क्या है? तो ओजोन परत की मोटाई को नापते हैं हम किसमें? डॉप्सन में। किसमें? डॉप्सन में मापा जाता है इसको। ओके, ओजोन परत की मोटाई को। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको मनाया जाता है विश्व ओजोन दिवस को 16 सितंबर को। कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को। ओके, चलिए अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, श्वेतांबर संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? कौन थे? स्थूलभद्र। ठीक है, जैन धर्म दो संप्रदायों में विभक्त हो गया था, श्वेतांबर और दिगंबर संप्रदाय में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, हरिसेन किस शासक का राजकवि था? तो हरिसेन किस शासक का राजकवि था? समुद्रगुप्त का। ठीक है, ओके। क्वेश्चन नंबर एटीन, गंडक नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो वैदिक काल की एक नदी थी सदानीरा, जिसका नाम था सदानीरा, उसी को आधुनिक समय में गंडक नदी के नाम से जानते हैं। तो गंडक नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? सदानीरा नाम से। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, वाजसनेयी संहिता किस वेद से संबंधित है? तो शुक्ल यजुर्वेद से संबंधित है ये। आप जानते हैं कि यजुर्वेद की दो शाखाएँ हैं, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद, ठीक है। तो वाजसनेयी संहिता शुक्ल यजुर्वेद से संबंधित है। ओके, क्वेश्चन नंबर 20, अमृत बाजार पत्रिका का संपादन किसने किया? तो इसका संपादन किया था शिशिर कुमार घोष ने। ओके, क्वेश्चन नंबर 21, बारदौली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? तो इसका नेतृत्व किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, ठीक है। किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। ओके, और फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 20 में अमृत बाजार पत्रिका का संपादन किसने किया? इसमें यदि ऑप्शंस में, इस प्रश्न के ऑप्शंस में यदि शिशिर कुमार घोष का नाम ना देकर मोतीलाल घोष का नाम दिया हो तो आप उसको भी टिक कर सकते हैं। ये दोनों भाई थे, शिशिर कुमार घोष और मोतीलाल घोष, ठीक है। दोनों ने मिलकर इस पत्रिका को शुरू किया था, प्रारंभ किया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22, स्वराज शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? तो स्वराज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था दयानंद सरस्वती के द्वारा। ओके, क्वेश्चन नंबर 23, सूर्य की किरणें किस प्रक्रिया द्वारा पृथ्वी तक पहुँचती हैं? तो सूर्य की किरणें किस प्रक्रिया द्वारा पृथ्वी तक पहुँचती हैं? विकिरण अर्थात रेडिएशन के द्वारा। Okay, question number 24, fountain pen किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह किस सिद्धांत पर कार्य करता है? केशिका क्रिया के सिद्धांत पर कार्य करता है, या हम कह सकते हैं कैपिलरी एक्शन पर आधारित है, ठीक है। फाउंटेन पेन किस सिद्धांत पर आधारित है? कैपिलरी एक्शन या केशिका क्रिया। ओके, आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, पॉलीथीन के संश्लेषण में किसका प्रयोग किया जाता है? तो पॉलीथीन के संश्लेषण में या सिंथेसिस में एथिलीन का प्रयोग किया जाता है। ओके, एथिलीन इसका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये 25 क्वेश्चन पूरे हुए इस वीडियो के। यदि किसी प्रश्न के आंसर में कोई गलती हो तो कमेंट बॉक्स में आप सही आंसर बता सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कीजिए। पीईटी की तैयारी के लिए, RO/ARO की तैयारी के लिए, UPPSC का जो प्रीलिम्स का एग्जाम है 2021 का, उसकी तैयारी के लिए, सामान्य अध्ययन और current affairs की तैयारी के लिए आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।